गुद मॉर्निंग बच्चो, क्लास टू, विशय हिंदी, डेट 12 दिसंबर बच्चो हम लोगोंने चिर्कुट की गारी कहानी पढ़े थे आज हम लोग उस कहानी को आगे पढ़ेंगे, पेज नमबर 66 आप लोग ध्यान से सुनिएगा बच्चो जूते वहीं छोड़कर कालू कववा दूदिया के पास दूद लेने गया दूदिया बोला कालू भाई मेरे पास बरतन नहीं है तुम कुमार से बरतन ले आओ, मैं तुम्हें दूद दे दूँगा कालू बोला कालू कववा बरतन लेने कुमार के पास पहुचा कुमहार बोला कालू मुझे बहुत बुखार है डॉक्टर को बुला लओ मैं ठीक होकर तुम्हें बरतन बना कर दे दूँगा कालू को वा डॉक्टर के पास गया डॉक्टर ने कहा कालू भाई मेरे कपड़े बहुत गंदे हो गए हैं गंदे कपरे पहन कर मैं कुमहार के पास कैसे जाऊंगा तुम पहले दोबी से कपरे दुलबा के लाओ उन्हें पहन कर मैं तुम्हारे साथ कुमहार के घर चलूँगा तो बच्चों आज हम लोग ने इस कहानी को यहां तक पढ़ा है कल हम लोग इस कहानी को आगे पढ़ेंगे थैंक यू